Tata Motors ने देश में Nexon EV Max के डार्क एडिशन को 19.04 लाक रुपए एक्स शोरूम की कीमत पर लॉंच किया है। यहां एक Z-Plus Lux कीमत 19.04 लाक रुपए और 7.2 किलोवार्ट AC वाल बॉक्स चारजर के साथ एक Z-Plus Lux कीमत 19.04 लाक रुपए के दो वेरियंस में बेची जा रही है। Nexon EV Max डार्क एडिशन को मिड़नाइट ब्लाक रंग में तयार किया गया है। इसके एक सिटीरियर में 16 इंच के चारकोल ब्लाक रंग के अलॉई वील्स, सैटिन ब्लाक हुमेनिटी लाइन और आगे के फेडर्स पर डार्क बैज दिया गया है। इसके अलावा तीने रो डियारिल्स, प्रोजेक्टर हेड्लेंप्स, तीने रो आकार के LED चेल लाइट्स, शार्प फिन एंटीना और रूफ रेल्स शामिल है। Tata Nexon EV Max डाशबोर्ड इसके अंदर डार्क थीम इंटीरियर, ज्वैल कंट्रोल नॉब, तीने रो पैटर्न के साथ पियानो ब्लैक डैशबोर्ड, डार्क थीम डोर ट्रिम्स, डार्क थीम सीट अफोल्स्ट्री और ईवी ब्लू स्टीचिंग के साथ लेधर से कवर स्टियरिंग वील दिये गए ह इसके अलावा इसमें मुख्य रूप से 10, 25 इंच का टचस्क्रीन इंफोटेल्मेंट सिस्टम, वाइरलेस एपल कारपले व एंड्रोइड आटो, नया इवी डिस्प्ले थीम, वोईस आसिस्टेंट, आटो होड फंक्शन के साथ एपीबी, आगे वेंटिलेटेज सीट्स, क्लाइमेट कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल, आटोडिमिंग आयार वीम, इलेक्ट्रिक सन्रूफ, वाइलेस चार्जर और एर प्यूरिफायर के फीचर्स शामिल किये गए हैं। बता दें कि इसमें तीन ड्राइव मोड्स और मल्टी मोड रिजेन फंक्शन ओफर किये जा रह इनेम का टॉप जनरेट करता है। यहां 9 सेकेंड्स से भी कम समय में 0-100 किलोमीटर प्रती घंते की रफ्तार पकड़ सकती है। सिंगल चार्ज में इसकी ए आरे आई रेंज 453 किलोमीटर है। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इसमें दो एर बैक्स, EBD के साथ ABS, Traction Control, Roll Mitigation, HSA, HDC, ESP, Break Disc Whipping, चारो पहियों में Disc Breaks, Panic Break Alert, After Impact Breaking और TPMS के सुरक्षा फीचर्स दिये गए हैं।